नमस्ते दोस्तों, आज हम सीखेंगे कि सूरज निकलने से पहले पीपल के पेड़ की पूजा क्यों नहीं करनी चाहिए? कार्तिक, महीने में तो पीपल की पूजा बड़ी फलदाई होती है, भगवान विश्नु की कृपा बरस्ती है. लेकिन क्या आपको पता है, सूरज उगने से पहले पीपल की पूजा नहीं करनी चाहिए? क्योंकि शास्त्रों में बताया गया है कि इस वक्त पीपल में अलक्ष्मी होती है, जिससे घर में गरीबी आ सकती है. तो ध्यान रखें, सूरज निकलने के बाद ही पीपल की पूजा करें. अरे, पीपल की पूजा के और भी नियम है, जैसे रविवार के दिन पीपल पर जल मत चढ़ाओ और शाम को भी जल चढ़ाने से बचना चाहिए. सूरज निकलने के बाद, तांबे या पीतल के लोटे से जल चढ़ाएं और साथ बार पीपल की परिक्रमा करें. मान्यता है कि पीपल की पूजा से मन की सारी मुरादें पूरी होती हैं, ग्रह दोश और काल सर्प दोश भी शांत हो जाते हैं, और सबसे बड़ी बात घर में खुशाली बनी रहती है. तो इस कार्तिक मास नियम से पीपल की पूजा करें और भगवान विश्नु का आशीरवाद पाएं. सार्तिक खार.